तो हाय गाइस, आशीष है। दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे online ही सिर्फ पाँच मिनट के अंदर बिल्कुल फ्री में अपने EWS CERTIFICATE को कैसे बनवा सकते हो। EWS CERTIFICate बनवाने के लिए आपको किसी भी कैफे या फिर ब्लॉक पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइस, EWS CERTIFICate को आप घर बैठे भी online बिल्कुल फ्री में सिर्फ पाँच मिनट के अंदर बनवा सकते हो। तो गाइस, अब आप पूछोगे कि हमें अपना EWS CERTIFICate मिलेगा कहाँ से। तो गाइस, EWS CERTIFICate जो है वो 21 दिनों में बन जाता है और 21 दिनों के बाद RTPS पोर्टल के द्वारा आपके मेल पर एक मेल किया जाता है, जहां पर आपका जो EWS CERTIFICate है वो आपको अटैच किया हुआ मिलता है। वहां से आप अपना EWS CERTIFICate को डाउनलोड कर सकते हैं और उसे सेव करके अपने फ़ोन में रख सकते हैं। तो गाइस, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इसी तरह की वीडियोज़ मिलती रहे।
तो गाइस EWS CERTIFICate बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपना क्रोम ओपन करना है। क्रोम ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है R T P S, R T P S लिख कर आपको इस लिंक पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अभी इस पेज में आपको सबसे पहला एक ऑप्शन दिख रहा होगा service online dot bihar dot G O V dot in करके आर टी पी एस थ्री, उस लिंक को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। पेज ओपन होने के बाद अगर आप ऊपर में लेफ्ट साइड कॉर्नर में देखोगे तो यहाँ पर एक लॉगिन का ऑप्शन है। इस पेज में आगे बढ़ने के लिए आपको इस पोर्टल में लॉगिन करना पड़ेगा, तो आपको लॉगिन वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आप ऊपर में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर नीचे में लिखा हुआ है लॉगिन के लिए आगे बढ़ें, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब इस पेज में अगर आप पहले से लॉगिन हैं तो यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर लॉगिन कर लेना। अगर आप पहले से यहाँ लॉगिन नहीं किए हैं तो पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर्ड खुद को करना पड़ेगा, उसके बाद आप फिर इस लॉगिन वाले ऑप्शन को क्लिक करके यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। तो गाइस, मैं यहाँ पर पहले से ही लॉगिन हूँ तो मैं यहाँ पर अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाल के फिर यहाँ कैप्चा कोड डालूंगा। लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालने के बाद फिर यहाँ नीचे में कैप्चा कोड दिया हुआ है। कैप्चा कोड डालने के बाद फिर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब इस पेज में अगर आप ऊपर में लेफ्ट साइड कॉर्नर में देखोगे तो यहाँ पर तीन लाइन बनाया हुआ है, उस तीन लाइन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं आपके सामने चार ऑप्शन खुलकर आएंगे। उसमें सब उसमें सेकंड ऑप्शन अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है अप्लाई फॉर सर्विसेज। उस अप्लाई फॉर सर्विसेज वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं एक और ऑप्शन खुलेगा जिसमें लिखा हुआ है व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज। उस व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। न्यू पेज ओपन होने के बाद अगर आप अब इस पेज में देखोगे तो यहाँ पर एक सर्च बटन दिया हुआ है, उस सर्च बटन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है इशुएंस ऑफ इकोनॉमिकली। लिख कर अगर आप ऊपर में स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन खुल कर आएंगे। सबसे पहला है issuance of economically Weaker section certificate at DM level, दूसरा है RO level और तीसरा है एसडीओ लेवल पर। आप जिस भी लेवल पर अपना EWS CERTIFICATE बनाना चाहते हैं आप उस लेवल पर अपना EWS CERTIFICATE बनवा सकते हैं। तो गाइज़ हमें अभी RO level पर CERTIFICATE बनवाना है तो हम सेकेंड ऑप्शन यानी कि insurance of economically weaker section at RO level वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे। क्लिक करते ही हमारे सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब इस पेज में आपको अपने एप्लीकेंट का जो भी डिटेल्स है, जो भी पर्सनल डिटेल्स है वो आपको भर लेना है। सबसे पहला यहाँ पर दिया हुआ है सेलेक्ट CERTIFICATE फॉर्मेट, यानी कि आपको आपका जो CERTIFICATE फॉर्मेट है वो आपको हिंदी में चाहिए, इंग्लिश में, या आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। CERTIFICATE फॉर्मेट को सेलेक्ट करने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है जेंडर, यहाँ से आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर सैल्यूटेशन दिया हुआ है, उस सैल्यूटेशन में आप क्या लगाना चाहते हैं, जैसे श्रीमती लगाना चाहते हैं या फिर सुश्री लगाना चाहते हैं। अगर आप अपने नाम के पहले श्रीमती या सुश्री लगाना चाहते हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर नहीं तो कोई अभिवादन नहीं को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सैल्यूटेशन सेलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने एप्लीकेंट का यहाँ पर नाम डालना है। नेम ऑफ एप्लीकेंट डालने के बाद अगर आप नेक्स्ट ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है आवेदक या आवेदिका का नाम। इस ऑप्शन में आपको जो नाम अपने नेम ऑफ एप्लीकेंट में इंग्लिश में लिखा है उसी नाम को आपको हिंदी में डालना है। हिंदी में नाम डालने के बाद अब आपको नीचे में एक जन्म तिथि लिखकर एक ऑप्शन है, उसमें आपको अपने एप्लीकेंट का जन्म तिथि डालना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ ऑप्शन है आधार नंबर, यहाँ पर आपको अब अपना आधार नंबर डाल लेना है। आधार नंबर डालने के बाद अब आपको नीचे में अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद अब आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ सब डिवीज़न सेलेक्ट कर लेना है। सब डिवीज़न सेलेक्ट करने के बाद अब आपको ब्लॉक सेलेक्ट कर लेना है। ब्लॉक सेलेक्ट कर लेने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है टाइप ऑफ लोकल बॉडीज़, यानी कि आप किस लोकल बॉडी से रिलेटेड करते हैं, जैसे कि ग्राम पंचायत, नगर निगम, नगर परिषद या फिर आप नगर पंचायत से बिलोंग करते हैं। तो आप जिस भी लोकल बॉडी से बिलोंग करते हैं आप उसे चूज़ कर लें। लोकल बॉडी सेलेक्ट करने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है विलेज पंचायत, फिर आपको अपना विलेज पंचायत सेलेक्ट कर लेना है। विलेज पंचायत सेलेक्ट करने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है मोहल्ला, टाउन या फिर ग्राम मतलब विलेज। इस ऑप्शन में आपको अपने टाउन का नाम नहीं डालना है। इस ऑप्शन में आपको अपने टाउन में आप जहाँ पर रहते हैं, जिस मोहल्ले में आप रहते हैं, उस मोहल्ला, उस गली का नाम आपको इस ऑप्शन में डालना है। विलेज और टाउन डालने के बाद अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है पोस्ट ऑफिस, यहाँ पर आपको अपना पोस्ट ऑफिस डाल लेना है। पोस्ट ऑफिस डालने के बाद फिर आपको पुलिस स्टेशन सेलेक्ट कर लेना है।
पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करने के बाद फिर आपको अपना पिन कोड डाल लेना है। पिन कोड डालने के बाद अब आपको अपना कास्ट सेलेक्ट कर लेना है। कास्ट सेलेक्ट करने के बाद अब आपको जो एप्लीकेंट है जिसका आप EWS CERTIFICATE बना रहे हो उसका यहाँ पर फादर नेम डालना है इंग्लिश और हिंदी में। फादर का नाम इंग्लिश और हिंदी में डालने के बाद अब आपको मदर का नाम भी इंग्लिश और हिंदी में डाल देना है। फादर और मदर का नाम इंग्लिश और हिंदी में डालने के बाद अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है मोबाइल नंबर ऑफ एप्लीकेंट, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल लेना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद फिर नीचे में दिया हुआ है Email address, यहाँ पर आपको अपना Email address डाल लेना है। Email address डालने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है self attested photograph of applicant, मतलब कि आपको यहाँ पर एक फ़ोटो डालना है। आप जिस भी किसी का EWS CERTIFICATE बना रहे हो यहाँ पर उस व्यक्ति का, उस एप्लीकेंट का, उस आवेदक का यहाँ पर आपको फ़ोटो डाल लेना है। तो फ़ोटो डालने के लिए आपको चूज़ फाइल वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने चार ऑप्शन आएंगे। इन चार ऑप्शन में से आपके पास जहाँ भी उस एप्लीकेंट का, उस आवेदक का फ़ोटो मौजूद है, आप वहाँ से आप सेलेक्ट करके यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। इमेज अटैच कर देने के बाद अब अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है टोटल इनकम ऑफ फैमिली, यानी कि अब आपको इस ऑप्शन में अपने फैमिली का जो सालाना इनकम है, जो आपके पिताजी पूरे साल में कमाते हैं, वार्षिक आय है, वो अब आपको यहाँ पर डाल लेना है। टोटल इनकम डालने के बाद अब आपको इस पेज को ऊपर में स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप ऊपर में स्क्रॉल करोगे यहाँ पर आपको एक चेकबॉक्स दिखेगा जहाँ पर लिखा हुआ है I agree. इस चेकबॉक्स को आपको टिक कर लेना है। टिक करने के बाद अब आपको नीचे में एक कैप्चा कोड दिया हुआ है, उस कैप्चा कोड को आपको डाल लेना है। कैप्चा कोड डालने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ है एक सबमिट का ऑप्शन, उस सबमिट के ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू मैसेज शो होगा जिसमें आपको ओके वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। ओके वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर ओटीपी। इस ऑप्शन में आपको आपको जो रजिस्टर्ड आधार कार्ड में मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल लेना है। ओटीपी डालने के बाद अगर आप नीचे में देखोगे तो यहाँ पर वैलिडेट का एक ऑप्शन है, उस वैलिडेट वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। वैलिडेट वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं आपके सामने एक न्यू मैसेज शो होगा, that is your Aadhaar is verified, मतलब कि आपका जो आधार है वो वेरीफाइड हो चुका है। अब आपको ओके वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। ओके वाले ऑप्शन को क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस न्यू पेज में आपने जो पिछले वाले पेज में जो भी डिटेल्स डाले हैं वो आपको दिखाई जाएगी, ताकि अगर कोई किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो आप इसे एडिट भी कर सकते हैं। तो गाइज़ इस पेज को आपको अच्छी तरीके से देख लेना है ताकि कहीं कोई गलती अगर हो तो नीचे में एक एडिट का ऑप्शन है, उस एडिट के ऑप्शन को आपको क्लिक करके अपने सारे जो भी गलती है उसे सुधार लेना है। और अगर ये सारे डिटेल्स सही हैं तो नीचे में एक सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, उस सबमिट के ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है।
सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। इस पेज में आपने जो अभी एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किया है उस एप्लीकेशन का जो रिसिप्ट है वो आपको मिल जाएगा। तो गाइज़ इस रिसिप्ट को आपको नीचे में एक ऑप्शन है एक्सपोर्ट टू पीडीएफ, उस ऑप्शन को क्लिक करके आपको इसे अपने पीडीएफ में करके इसे सेव कर लेना है। तो गाइज़ अब मान लीजिए कि आपको अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है। तो गाइज़ अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए आपको फिर से इस पोर्टल के होम पेज पर आना है। इस पोर्टल के होम पेज पर आने के बाद अगर आप नीचे में अगर आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आवेदन की स्थिति देखें। इसी ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। न्यू पेज ओपन होने के बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है थ्रू एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर, उस ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको अपने एप्लीकेशन का जो रेफरेंस नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल लेना है। एप्लीकेशन का रेफरेंस नंबर डालने के बाद अब आपको नीचे में एक और ऑप्शन दिख रहा होगा एप्लीकेशन सबमिशन डेट, आपको उस ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। क्लिक करते हैं अब आपको यहाँ पर आपने जिस दिन अपने एप्लीकेशन को सबमिट किया था उस दिन का आपको डेट यहाँ पर डाल लेना है। डेट डालने के बाद अब आपको नीचे में दिया हुआ कैप्चा कोड डाल लेना है। कैप्चा कोड डालने के बाद अब आपको सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। न्यू पेज ओपन होने के बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है do you want to view या फिर download the document of your application. यहाँ पर लिखा हुआ है कि क्या आप अपने जो एप्लीकेशन है उसे आप देखना चाहते हैं, क्या आप उसे डाउनलोड करना चाहते हैं। तो अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, अगर आप अपने एप्लीकेशन को देखना चाहते हो तो यस, नहीं तो नो पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर यस पर क्लिक करूँगा। यस पर क्लिक करते ही आपके सामने फिर से एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। तो गाइज न्यू पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम डालना है, मतलब जिसने आवेदन दिया था EWS के लिए उसका नाम, उसका फादर का नाम और उनका मम्मी का नाम यहाँ पर डाल लेना है। सारे डिटेल्स को डाल लेने के बाद फिर अब आपको सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेना है। सबमिट वाले ऑप्शन को क्लिक करते ही अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। न्यू पेज ओपन होने के बाद अगर आप देखोगे तो इस पेज में आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है, आपने जो एप्लीकेशन अभी सबमिट किया है उसका जो भी स्टेटस होगा वो आपको यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। तो गाइज़ इसी तरीके से हम अपना EWS certificate बनवा सकते हैं और इसका एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं।